तो गाइज सबसे पहले तो मैं आपको यह क्लियर करूंगा इस वीडियो में कि यार अगर आपको थोड़ा सा भी समझ नहीं आएगा तो आप वीडियो के नीचे ना कुछ भी लिख कर जा सकते हो, ठीक है। तो आज के इस टॉपिक में आप समझ रहे हैं सीखने क्या वाले हैं हैंड पिकिंग, यानी कह सकते हैं हस्तचयन, और हैंड पिकिंग मेथड यानी हस्तचयन विधि। विधि का होता है मेथड इंग्लिश और भी होता है, जैसा कि आपको यहाँ पर आसानी से दिख रहा है हस्तचयन विधि यानी हैंड पिकिंग मेथड, ठीक है। तो मैं आपको हिंदी में भी बताऊंगा और इंग्लिश में भी यहाँ पर बताऊंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, सबसे पहले मैं यहाँ पर इंग्लिश में बता रहा हूँ, जो कि यहाँ पर डेफिनेशन जो है कुछ इस प्रकार की है कि the method of separating the unusable material from the grains by hand, यानी हाथों के द्वारा, यहाँ पर आप देख सकते हैं अनाजों में से, अनाजों में से अनयूजेबल मटेरियल को हाथों द्वारा चुनकर, हाथों द्वारा चुनकर हटाने की क्रिया को हम कहते हैं हस्तचयन विधि यानी हैंड पिकिंग मेथड। समझ आई कि नहीं आई? और यहाँ पर but this method takes more time, यानी इस मेथड में बहुत सारा टाइम लग जाता है। आपको तो पता ही है कि यार हैंड से चुनकर निकालना है तो उसमें बहुत सारा टाइम लगेगा ही लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इंग्लिश परिभाषा जो है कुछ इस प्रकार की है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि the method of separating the the unusable material from the grains by hand is called hand picking, but this method takes more time, ठीक है। तो अगर आप इंग्लिश वाले हैं तो लिख लीजिए, और इसका जो ये कह सकते हैं अगर आप समझे, अगर रियल रियलिटी में अगर इसको समझे तो कुछ इस प्रकार की होगा कि हमारा जो अनाज होता है, यानी अनाज कैसा होता है, आपको मैं हिंदी में बता रहा हूँ कि हमारा अनाज क्या होता है। अनाज आप समझ रहे हैं दाल, चावल, गेहूँ, समझ रहे हैं मटर और चना, ये सब आप आसानी से देख ही पढ़ रहे होंगे। तो उन सभी में से जो हमारे उपयोग के नहीं होते हैं, जैसे भूसा उपयोग के होते हैं हमारे नहीं होते हैं, तो हमारे उपयोग के भूसा भी नहीं होते हैं और डंठल भी नहीं होते हैं और कंकड़ भी नहीं होते हैं। तो उन सभी को क्या कर रहे हैं, हाथों से चुनकर उसको बाहर हटाना यानी निकाल कर बिक देना, गाइस कहलाता है हस्तचयन विधि यानी हैंड पिकिंग मेथड, ठीक है। तो अगर आप इसको हिंदी में लिखना चाहते हैं तो कुछ इस प्रकार के आप यहाँ पर देख सकते हैं कि लिखा क्या हुआ है कि अनाजों में से, अनाजों में से उपयोग न करने वाले पदार्थों को हाथों से चुनकर अलग करने की विधि को ही हम कहते हैं गाइज हस्तचयन विधि। परंतु इस विधि में टाइम क्या लगता है, अधिक लगता है। तो यार हाथों से चुनकर बाहर निकालना है तो टाइम तो लगेगा ही ना।
जी हाँ, हाथों से चुनकर निकालना है तो टाइम तो यार अधिक लगेगा ही लगेगा। तो वही है अनाज, आप समझ रहे हैं कि क्या होता है, दाल चावल और कह सकती हैं दाल चावल के साथ ही साथ मटर और गेहूं, ये सब आप समझ रहे हैं। तो गाइस ये सब अनाज हैं, तो इन अनाजों में से इन अनाजों में से गाइस उपयोग न करने वाले पदार्थ यानी हमारे उपयोग के नहीं होते, जैसे भूसा को उपयोग हम करते हैं नहीं करते हैं, तो यार अनाजों में से भूसा, डंठल यानी उसके जो होते हैं ना डहुंगी कह सकते हैं, और कंकड़ इत्यादि को अनाज में से यार निकाल कर हाथों द्वारा बिगना हटाना गाइस कहलाता है hastchayan vidhi. परंतु इस विधि में क्या होता है, टाइम अधिक लगता है। आप अगर ऐसे समझे, अगर एक सूप में आपकी मम्मी चावल को लेकर बीनती है, हाथ के द्वारा उसमें से कंकड़ चावल में से बीनती है, तो क्या बहुत टाइम लगता है? जी हाँ लगता है। तो वही आपका मम्मी जो खाना बनाती है तो चावल को हाथों द्वारा चुनती है, तो वह क्या है, एक hastchayan vidhi है। तो अगर आप समझना चाहते हैं कि यार अनाज क्या होता है, तो आप आगे देखें कि अब हम समझाते हैं कि अनाज आखिर होता क्या है, ठीक है। तो अनाज के चित्र भी और नाम भी हम बताएंगे और आप देखने का प्रयास कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो गाइस यहाँ पर आपको जो दिख रहे हैं यह क्या है, एक अनाज है। तो यह अनाज का नाम क्या है, जैसे आप देख सकते हैं मकई, यानी मक्का भी कह सकते हैं और भुट्टा भी कह सकते हैं। इंग्लिश में बात करें तो माइज और कह सकते हैं कॉर्न, ठीक है। तो यह क्या है, मक्के, मकई है, यानी कह सकते हैं ये इसका, इसको हम अनाज कह सकते हैं, ठीक है। तो और भी अनाज के यहाँ पर चित्र है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो कि क्या है, चावल भी कह सकते हैं, धान भी कह सकते हैं, क्योंकि धान में से ही निकलता है, इसको राइस भी हम इंग्लिश में बोल सकते हैं। तो यह क्या है, एक अनाज है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गेहूँ, गेहूँ क्या है, तो गेहूँ भी क्या है, एक अनाज है, ठीक है। तो आपको समझ आई कि नहीं आई कि अनाज हम किसको कहते हैं। यहाँ पर और भी देखिए, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर और भी देखें तो दलिया, दलिया यहाँ पर आप देख सकते हैं, जिसको हम इंग्लिश में बात करें तो ब्रोकन विट्स और ग्रोट्स भी हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसको हम दालिया कहते हैं, दालिया नहीं दलिया कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर अगर आप देखें तो क्या है, राइस फ्लैक्स यानी कह सकते हैं फोहा या चौड़ा, यानी कह सकते हैं अगर, अगर कह सकते हैं घरेलू भाषा में अगर देखा जाए तो इसको हम चूड़ा भी कहते हैं, ठीक है। तो आगे हम देख सकते हैं और भी क्या है, यहाँ पर आप देखें तो राइस पफेड है, राइस पफेड यानी कह सकते हैं मुरमुरा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं राइस पफेड है, ठीक है। तो यह क्या है, एक तरह से अनाज ही है। यहाँ पर अगर आप देखें तो बार्ली, बार्ली यानी कह सकते हैं जौ, जौ भी क्या है, एक अनाज है। तो अनाज के बारे में आपको समझ आ ही गई होगी, तो वीडियो को लाइक कर देना यार, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यार लिखा क्या हुआ है, बाजरा या कह सकते हैं जुआर, जिसको इंग्लिश में कहते हैं माइलेट, ठीक है।
तो और भी अनाज हैं जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, क्या लिखा हुआ है, तो सोरगम यानी कह सकते हैं ज्वार, चारा या चरी, ठीक है। तो और भी पदार्थ हैं जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसा कि क्या है जई, जई है यहाँ पर क्या है एक तरह की अनाज ही है। और यहाँ पर और भी देख सकते हैं मड़ुआ, जिसको और भी कह सकते हैं नचनी, या और भी नाम से कह सकते हैं बाव टो, बावटो, और कह सकते हैं यार रागी भी हम कह सकते हैं, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलता है आपका भाई एक और नए वीडियो के साथ। तो तब तक के लिए यार इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और bye bye, take care, best of luck. बने रहना और जुड़े रहना। अगर कोई दिक्कत हो तो यार ज़रूर नीचे लिखना, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पर समाप्त हुआ।